Hi, good morning to everyone at my YouTube channel the Earth Career Institute. दोस्तों, कोविड 19 के चलते घर में रहिए, सुरक्षित रहिए और पढ़ते रहिए। हिंदी व्याकरण का आज का हमारा जो टॉपिक है वो है प्रैक्टिस सेट, और इस प्रैक्टिस सेट में जो है हमने आज कारक के जो प्रश्नोत्तरी है उस पर डिस्कस किया है। चलिए वन बाय वन करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हे अरे ओ विभक्ति चिन्ह किस कारक का है? क्वेश्चन आपके सामने है, संप्रदान, अधिकरण, संबंध या संबोधन। तो इसका आंसर है डी, संबोधन कारक। ओके, अगला क्वेश्चन है, संप्रदान कारक में को का प्रयोग किस अर्थ में होता है? जी हाँ, संप्रदान कारक में को का प्रयोग किस अर्थ में होता है? तो राइट आंसर है के लिए। जी हाँ, के लिए, के लिए जो है संप्रदान कारक में प्रयोग होता है। अगला प्रश्न जो है, श्याम ने किताब पढ़ी वाक्य में किस कारक का प्रयोग हुआ है? श्याम ने किताब पढ़ी वाक्य में किस कारक का प्रयोग हुआ है? तो इसमें जो है ऑप्शन सही है ए, कर्ता कारक का। अगला क्वेश्चन है, वे उत्तम संस्कारों से हमें दृढ़ करेंगे वाक्य में किस कारक का प्रयोग हुआ है? इस वाक्य में जो है किस कारक का प्रयोग हुआ है? उसमें भी ए, करण कारक का प्रयोग हुआ है। अगला क्वेश्चन है, वाक्य में विभक्ति के प्रयोग के अनुसार शब्दों के परस्पर संबंध की दशा को कहते हैं। ऑप्शन आपके सामने है, परस्पर संबंध की दशा को क्या कहते हैं? कारक कहते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, वह धरती पर गिर पड़ा वाक्य में किस कारक का प्रयोग हुआ है? वह धरती पर गिर पड़ा वाक्य में किस कारक का प्रयोग हुआ है? तो इसमें धरती पर गिर पड़ा हुआ है, तो यहाँ पर क्या रहेगा? अधिकरण कारक रहेगा। क्या रहेगा? अधिकरण कारक। अगला क्वेश्चन है, वह अपने भाग्य को सराहता रहा वाक्य में किस कारक का प्रयोग हुआ है? तो इसमें जो है भाग्य को आया है, सराहता रहा, तो इसमें जो है वो कर्म कारक। ठीक, यहाँ देखिए भाग्य को कहा गया है, तो यहाँ भाग क्या है? कर्म है। अगला क्वेश्चन है, बच्चों पंक्ति में खड़े हो जाओ वाक्य में किस कारक का प्रयोग हुआ है? तो यहाँ पर वाक्य में जो है संबोधित किया गया है बच्चों को, इसलिए पर क्या रहेगा? अब आप समझ गए होंगे कि बच्चों को यहाँ पर संबोधित किया गया है कि बच्चों पंक्ति में खड़े हो जाओ, तो इसमें जो है सही आंसर है डी, यानी संबोधन कारक। अगला क्वेश्चन है, पेन टेबल पर रखा है, इसमें कौन सा कारक है? पेन जो है वो टेबल पर रखा गया है। देखिए भाई, टेबल पर रखा गया है यानी कि अधिकृत किया गया है, तो आप समझ गए होंगे कि इसमें कौन सा सही रहेगा, बी, यानी अधिकरण कारक। अगला क्वेश्चन है, किस कारक में से विभक्ति का प्रयोग साधन के अर्थ में होता है? जी हाँ, किसमें जो है से का प्रयोग साधन की जो है के लिए प्रयोग होता है। तो आप समझ गए होंगे कि राइट आंसर क्या होगा। ठीक, अपादान होगा नहीं, कर्ता होगा नहीं, संप्रदान होगा नहीं, इसका मतलब सही क्या है? शी, यानी करण कारक में। अगला क्वेश्चन है, कारक चिन्हों को यह भी कहा जाता है, निम्नलिखित में से क्या कहा जाता है? अव्यय, संज्ञा चिन्ह, परसर्ग या संयोजक।
तो इसका सही आंसर है अव्यय रहेगा, संज्ञा रहेगा, प्रसर्ग रहेगा कि संयोजक। भाई देखिए, जब स्टार्टिंग में हम कारक पढ़ा रहे थे उसमें हमने बताया था, ठीक है? सही आंसर क्या है फिर? सी, प्रसर्ग। अगला क्वेश्चन है, कारक कितने प्रकार के होते हैं? सात, आठ, पाँच या छः? देखिए, संस्कृत में कारकों को अलग डिवाइड किया गया है और हिंदी में अलग किया गया है। वैसे जो है कारक होते हैं छः, परंतु यहाँ आठ भी, यहाँ राइट आंसर होगा आठ, क्योंकि हिंदी में है, ठीक है? संबंध और अधिकार संबोधन को नहीं माना जाता है। अगला क्वेश्चन है, का, की, के विभक्ति चिन्ह किस कारक का है? आप समझ गए होंगे भाई, का, की, के, ठीक? संप्रदान का है नहीं, अधिकरण का है नहीं, संबोधन का है नहीं, ये किसका है? संबंध का। का, की, के किसका? संबंध का, ठीक है? तो राइट आंसर क्या है? सी। अगला क्वेश्चन है, अलग होने के अर्थ में किस कारक का प्रयोग किया जाता है? पर देखिए, अलग होने के अर्थ में बताया गया था कि जब अलग होगा तो क्या होगा? संप्रदान होगा नहीं, संबंध होगा नहीं, संबोधन होगा नहीं, इसका मतलब बी सही है, अपादान, ठीक है। अगला क्वेश्चन, बेल से फूल गिरे, इसमें कौन सा कारक है? देखिए, बेल से फूल गिर रहे हैं, ठीक है, यानी अलग हो रहा है, तो अलग होने के संबंध में जो है संबंध रहेगा नहीं, कर्म रहेगा नहीं, करण रहेगा नहीं, तो इसका मतलब सही आंसर क्या है? डी, यानी अपादान सही आंसर है, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है, छात्र कक्षा में निबंध लिखता है, वाक्य में प्रयुक्त कारक कौन सा है? देखिए, कक्षा में निबंध लिखता है, ठीक है, इसलिए संबंध तो है नहीं, संप्रदान है नहीं, करण भी है नहीं है, तो इसका मतलब क्या है? सी, अधिकरण कारक है। सत्रह, चाकू से काटता है, वाक्य में कौन सा कारक है? देखिए यहाँ चाकू से काटता है, ठीक है, चाकू से काट रहा है इसलिए क्या रहेगा? करण। कन्फर्म भाई इसमें करण ही रहेगा, अपादान होगा नहीं, संबंध होगा नहीं, कर्म होगा नहीं, इसका मतलब क्या है? करण ही सही आंसर है इसका। अगला क्वेश्चन क्या है? अठारह, वृक्ष से पत्ता गिरता है, ये तो कन्फर्म ही हो गया होगा कि पत्ता वृक्ष से गिर रहा है। इसका मैंने कारक जो है कारक में बताया भी था कि इसमें जो है कौन सा रहेगा, अधिकरण होगा नहीं, कर्म होगा नहीं, करण होगा नहीं, अपादान। अपादान में क्या होता है? अलग होने की दशा होती है, इसलिए यहाँ पर क्या रहेगा? सी ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है, वह का करण कारक में एक वचन क्या होगा? वह का करण कारक में जो है एक वचन जो होगा वो होगा उससे, यानी बी आंसर सही है। मैं का अपादान कारक में बहुवचन क्या होगा? हमारा होगा नहीं, हमसे होगा नहीं, ठीक, हम पर होगा नहीं, तो सही आंसर क्या होगा? सही आंसर होगा डी, मुझसे, मुझसे सही आंसर होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, मैं बालकनी में बैठा था, वाक्य में कौन सा कारक है? भाई मैं बालकनी में बैठा था, बालकनी में बैठा था तो कर्ता होगा नहीं, करण होगा नहीं, इसका मतलब अधिकरण है, ठीक। बाईसवां नंबर है, मैं विभक्ति चिन्ह किस कारक का है? भाई मैं अब जान सकते हैं कि मैं किसका है, मैं जो है बी, अधिकरण का है, ठीक। मुरली गांव से चला गया, वाक्य में कौन सा कारक है? भाई मुरली गांव से जा रहा है तो भाई गांव से अलग हो रहा है, तो यहाँ पर कन्फर्म है क्या रहेगा? डी रहेगा। भिखारी को रोटी दो, वाक्य में कौन सा कारक है? भाई भिखारी को रोटी देने की बात कही जा रही है, ठीक है, तो रोटी देने का कारण संप्रदान में होता है, ठीक है।
पेड़ से फल गिरा, भाई आप समझ गए होंगे पेड़ से फल गिरा, फिर वही बात है, ठीक है। वाक्य में कौन सा कारक है? वही अपादान, ठीक। तोता डाली पर बैठा है, वाक्य में कौन सा कारक है? भाई तोता डाली पर बैठा है तो कन्फर्म है, इसमें क्या आंसर रहेगा? अधिकरण रहेगा, डाली पर बैठा है। अगला, गीता हाथ से मारती है, में कौन सा कारक है? भाई गीता हाथ से मार रही है, ठीक है, तो कन्फर्म है इसमें अगर हाथ से यहाँ साधन है हाथ, ठीक है, तो करण रहेगा। कुदाली से खोदता है, वह कौन सा कारक है? भाई देखिए कुदाल से खो रहा है, कन्फर्म है कि भाई साधन है, जहाँ पर साधन रहेगा कन्फर्म है, आप वहाँ समझ जाएगी कि वहाँ करण ही रहेगा, करण जो है साधन को दिखाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, रवि पेड़ से गिर पड़ा, वाक्य में कौन सा कारक है? अब जहाँ देखिए पेड़ से गिरने की बात हो रही है तो यहाँ कन्फर्म है संप्रदान, अधिकरण और संबोधन होगा नहीं, तो होगा क्या? सी, यानी अपादान। अगला क्वेश्चन है, हे अरे ओ विभक्ति चिन्ह किस कारक का है? आप रिवाइज किया गया क्वेश्चन है, आप बता सकते हैं इसका आंसर क्या होगा, समझ गए होंगे। हे अरे ओ किसमें प्रयोग होती है? संबोधन में। उम्मीद करते हैं दोस्तों आज का वीडियो को समझ में आया होगा। इसमें कुछ एग्जाम्पल्स दिए गए थे। नए नए वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं। Be safe, stay home, bye bye.